जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल sidh shabar mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, आज की वीडियो में मैं आपको किन्नरी साधना के विषय में मैं आपको बताऊंगा। और ये देखिए, वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि किन्नरी साधना मैंने एक पुष्प किन्नरी साधना पहले भी दी है, लेकिन आज जो मैं किन्नरी साधना आपके सामने दूंगा वो सुभगा किन्नरी साधना के विषय में मैं आपको बताऊंगा। और साधना का वीडियो पूरा देखना, क्योंकि अगर, अगर वीडियो पूरा नहीं देखोगे तो समझ में ठीक से नहीं आ पाएगा, ठीक है, क्योंकि लोग पूछते वही हैं जो पूरा वीडियो नहीं देखते हैं मेरा। तो इस वीडियो को जरूर पूरा देखना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और साथ में ही बेल के बटन को प्रेस करना, वहां पर ऑल के फंक्शन को क्लिक करना, जिससे कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, आप उस वीडियो को देख पाएं, ठीक है। अब बात आती है किन्नरी साधना के विषय में, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक जानकारी दूं कि देखिए, चैनल पर बहुत सारी साधनाएं मैंने दी हैं, लेकिन कुछ साधनाएं ऐसी हैं चैनल पर जो कि बिना किसी रक्षा मंत्र के या फिर बिना किसी दूसरी जो तीव्र महाविद्या या फिर बहुत उच्च कोटि की जो साधनाएं हैं उनमें सफलता प्राप्त किए बिना आपको वो साधनाएं नहीं करनी है। क्योंकि देखिए, अगर कोई अनिष्ट होता है तो उसके आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। क्योंकि जैसे कि बेताल साधना है, बेताल साधना अगर सात्विक रूप से है तो फिर आप घर पे कर सकते हैं और वो आप किसी भी तरीके से आप कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। लगन अगर बेताल साधना उग्र रूप से है, माना कि आपने शमशान में आपने को साधना करनी है, जैसे कि अगिया बेताल साधना है, तो इस साधना को बिना किसी सुरक्षा घेरे के, बिना किसी दूसरी विद्या के जो कि उससे ज्यादा तीव्र हो, जैसे कि भैरव या फिर हनुमान साधना या फिर किसी महाविद्या की साधना या दुर्गा साधना, ऐसी साधना अगर अपने आपने नहीं की है तो फिर आप इस साधना को नहीं करना है आपको, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है, ठीक है। ऐसे ही देख करके और ऐसे ही साधना कभी नहीं करनी चाहिए। जो साधनाएं करने के विषय में सात्विक हैं वो मैं साधनाएं जो आपको बताता हूं घर पर करने के लिए, वो आप कर सकते हो, उनमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है।
अब बात आती है यहाँ पर किन्नरी साधना के विषय में, जो कि पहले मैं किन्नरी के बारे में आपको थोड़ा बता देता हूँ। देखिए, किन्नरियों की जो उत्पत्ति है वो ब्रह्मा की छाया या फिर उनके पैर के जो नाखू अंगूठा है उससे उत्पन्न हुई है ये। और जो हिमालय का पवित्र शिखर जिसको कैलाश पर्वत बोलते हैं, वहां पर इनका निवास स्थान है और वो भगवान शिव की सेवा में हर वक्त रत रहते हैं, चाहे किन्नर हों या किन्नरी हों। और किन्नर या किन्नरियों को देवताओं का जो भक्त और गायक भी कहा जाता है, क्योंकि ये गायन विद्या में भी परिपूर्ण होती हैं। ये जैसे कि यक्ष हो गए या गंधर्व हो गए, उन्हीं की तरह ये भी नृत्य और गायन में प्रवीण होते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, किन्नर या किन्नरी ये बहुत ही सदाचारी होते हैं। जो माता भगवती पार्वती है, उनकी विभिन्न शक्तियों में से एक शक्ति किन्नरी शक्ति भी है। ठीक है, रूप, सौंदर्य और मोहिनी विद्या में ये एक तरीके से परिपूर्ण होती है। विशेष रूप से जो है ये भगवान शिव और जो शक्ति के साधक होते हैं उन पर बहुत जल्दी प्रसन्न होती है और उनका कायाकल्प कर देती है। अब आप समझ गए होंगे कि जो शक्ति की साधना यानी देवी की साधना करते हैं या फिर भगवान शिव की साधना करते हैं, उन पर किन्नरियां बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं। यहां पर आपको एक गूढ़ रहस्य मिल जाता है कि अगर साधना सिद्ध ना हो, भगवान शिव की साधना करनी चाहिए जिससे कि किन्नरी की साधना सिद्ध हो जाए। अगर किन्नरी साधना करने पर सिद्ध नहीं होती है तो वापस हट करके भगवान शिव की साधना करो और भोलेनाथ से प्रार्थना करो कि मुझे किन्नरी सिद्ध हो जाए, तो आपको जल्दी होगी सिद्ध। ठीक है, चाहे अप्सरा हो, यक्षिणी हो या किन्नरी हो या फिर नायिका हो, शिव की साधना करने से जल्दी सिद्ध होती है या माता की साधना करने से जल्दी सिद्ध होती है ये। ठीक है, और देखिए किन्नरियों में रूप परिवर्तन करने की अद्भुत क्षमता होती है, ये रूप परिवर्तन कर लेती हैं। अब आप ऐसा ना समझें कि अगर मान लिया साधना कर रहे हैं और वहां पर रूप परिवर्तन करके कोई दूस आपके सामने ये किन्नरी रूप परिवर्तन करके आ जाती है और आपकी साधना में आपको अनुभव देने के लिए, तो ये ना समझे कि कोई दूसरी चीज आ गई है, कि कोई नेगेटिव ऊर्जा घुस आई है या कोई भूतनी आ गई है या प्रेतनी आ गई है, ये ना समझें बिल्कुल भी। होती किन्नरी है, रूप परिवर्तन करने की इसमें अद्भुत क्षमता होती है, कोई भी रूप परिवर्तन करके ये आपकी साधना में आ सकती है। और देखिए प्राचीन काल में भी ऋषि मुनियों द्वारा इनकी साधनाएं की जाती रही हैं, इनका ऐसा उल्लेख भी मिला है कहीं कहीं पर।
और किन्नरियों में इतनी क्षमता होती है कि ये अगर प्रसन्न हो जाए आपके ऊपर तो शत्रुओं का नाश कर देती हैं। ये हर प्रकार का भोग अपना जो साधक होता है उसको देने की कोशिश करती हैं। आपके सोचने मात्र से ही आपकी समस्या का हल हो जाता है। आपके सोचने मात्र से ही मान लिया किसी चीज़ की आपको ज़रूरत है तो कहीं ना कहीं से आपके उस चीज़ का समाधान हो जाएगा, आपको वो मिल जाएगी। और इनकी साधना जो है आप मित्र के रूप में, प्रेमिका के रूप में कर सकते हो। इनकी सिद्धि करने से आपका मनोबल भी बढ़ता है और इच्छा शक्ति है वो भी आपकी प्रबल हो जाती है। ठीक है, मन में, लेकिन आपका जो मन है वो शुद्ध होना चाहिए, बस निष्कपट होना चाहिए। जब आप इनकी साधना करो तो आपका मन शुद्ध हो, निष्कपट हो, तो ये जल्दी प्रसन्न होती हैं, जल्दी आपको साधना की सिद्धि आपको मिलती है। हालांकि इनकी देखो प्रकार कितने ही हैं, जैसे अप्सराएं होती हैं, आठ अप्सराएं होती हैं, उसी प्रकार से आठ किन्नरियां भी महत्वपूर्ण हैं। हालांकि समूह तो इनके छह होते हैं भाई, मनोहारिणी किन्नरी हो गई, सुभगा किन्नरी विशाल नेत्रा भी हो गई, श्रुतप्रिया या सुमुखी और दिवाकर मुखी, ये छह इनके समूह हैं। और इनमें से कुछ जल्दी सिद्ध होने वाली किन्नरी होती हैं, जैसे कि पुष्प किन्नरी है वो जल्दी सिद्ध होती है, या फिर मृगाक्षी किन्नरी है वो भी जल्दी सिद्ध होती है, और इधर ये सुभगा है ये भी जल्दी सिद्ध होती है। देखिए ब्रह्मांड के अंदर वो बात अलग है कि भाई विज्ञान तो मानता है कि जो पांच तत्वों से बना हुआ शरीर है ये केवल उसी को, इंसान को ही मानता है, लेकिन इसके अलावा और भी योनियां हैं जो इस ब्रह्मांड के अंदर हैं, और वो इतर योनियां भी हैं जो आपको दिखाई न दे करके सूक्ष्म रूप में वो विद्यमान रहती हैं। ये सत्य है, चाहे हम इस बात को स्वीकार करें या ना करें, वो तो अपनी इच्छा है, लेकिन ये सत्य है कि वो शक्तियां हैं और ये शक्तियां सूक्ष्म रूप में विद्यमान रहती हैं। लेकिन यहाँ पर ये स्पष्ट करना बहुत ज़रूरी है कि इन सूक्ष्म योनियों में कुछ तो जो है सद्गुणों से युक्त होती हैं, कुछ दुर्गुणों वाली भी होती हैं। तो ऐसी नकारात्मक शक्तियों से रक्षा भी आवश्यक है। ठीक है, अब इन विभिन्न प्रकार की जो योनियां हैं इनमें यक्ष हो गए, यक्षिणी हो गई, अप्सरा, गंधर्व हो गए, किन्नर, किन्नरी, नायिका, नागकन्या, ये बहुत सारी ऐसी जो इतर योनियां हैं। लेकिन इनमें से कुछ शुभ किन्नरियां जो होती हैं वो सदैव साधक की प्रतीक्षा वो करती हैं कि भाई कोई आए और हमारी साधना करे और वो हमें सिद्ध करे।
ठीक है, हमारा आवाहन करे वो, और वो अपनी जो शुभता है वो साधक को प्रदान वो करें। किन्नरियों की साधना करने से हमें वही सब चीजें प्राप्त होती हैं जो एक अप्सरा की और यक्षिणी की साधना करने से प्राप्त होती हैं। प्रचुर मात्रा में ये धन भी देती हैं, ठीक है। और अगर तुम्हारी जो कोई धारणा होती है ना, मन के अंदर कुछ धारणा होती है, उसी के अनुसार ये आपको फल प्रदान करती हैं। और किन्नरियों के अलावा एक विद्याधारी योनि भी होती है। ये बहुत प्राचीन जो ग्रंथ होते हैं उनमें आपको मिल जाता है इनके बारे में भी। इनकी जो इस योनि की जो स्त्रियां होती हैं वो एक जो पंडित्य होता है ना, पंडित्य जिसको बोलते हैं, जिसको कि ज्ञान, ज्ञान उनको अतुलनीय वो ज्ञान होता है। और इनकी साधना करने से आप एक तरीके से मान लीजिए कि एक विद्वान जो है अतुलनीय विद्वान व्यक्ति बन जाता है, अगर विद्याधरी की जो स्त्रियां हैं उनकी साधना करते हैं तो। लेकिन इनका जो वर्णन है वो कहीं-कहीं ग्रंथों में ही मिलता है। लेकिन किन्नरी की बात करें तो ये तो जो है कला में, नृत्य में देवताओं को भी तृप्त करती हैं। इनके पास में अनेक सिद्धियां होती हैं, ऐसा नहीं है कि ये सिद्धियां नहीं होती, अनेक सिद्धियां होती हैं और चमत्कारी शक्तियां इनके पास में मौजूद होती हैं। और ये ना समझें कि अगर हम इनकी साधना करते हैं तो शत्रुओं से ये हमारी रक्षा नहीं कर सकती, शत्रुओं का नाश तक कर देती हैं ये, इतनी इनके अंदर क्षमता होती है। तो इसलिए अगर आप किन्नरी की साधना कर लेते हैं तो कोई दूसरी की जरूरत ही नहीं है। और दूसरा, पौरुष, आरोग्यता और अपूर्व एक बल जो साहस है उसका अनुभव वो व्यक्ति करता है जो इनकी साधना करता है। और किसी भी बाधा से बचने का ये उपाय तक आपको बताती हैं, हर वक्त ये आपका मार्गदर्शन करती रहती हैं। अपने किस कब साधक को ये कभी भी हानि पहुंचाती नहीं है। बिल्कुल ना समझें कि अगर हमने पत्नी रूप में की या फिर प्रेमिका रूप या मित्र रूप में साधना की तो यह हमें हानि पहुंचाए, क्योंकि प्रेमिका का रूप जो होता है वो मित्र का भी होता है, पत्नी का भी होता है और प्रेमिका भी होती है। तो कहने का मतलब ये है कि तीनों रूपों में से कोई भी आप कर भी सकते हैं। हालांकि मैं फिर भी पत्नी रूप को छोड़ता हूं, मैं आपको मित्र या फिर प्रेमिका रूप का ही सजेशन करता हूं, ठीक है। और एक बार अगर सिद्ध हो जाती है ये तो साधक के प्रति जो है पूरी तरीके से अपनी निष्ठा से और समर्पित होकर के ये मार्गदर्शन करती है। अब देखिए आगे मैं आपको इस के विषय में पूर्ण रूप से मैं आपको बताऊंगा कि भाई इसकी साधना आप किस प्रकार से कर सकते हैं। देखिए, ये साधना जो है बहुत ही गोपनीय साधना है ये, और बहुत ही सरलता से सिद्ध होने वाली भी साधना है ये। यदि आपके अंदर आत्मबल है तो आप इसको अवश्य सिद्ध कर सकते हो। जैसे कि कुबेर के दरबार में किन्नरियां उपस्थित रहती हैं वहां पर, उसी प्रकार से सिद्ध होने के बाद जो सुभगा किन्नरी है ये साधक की सेवा के लिए बिल्कुल एकदम तत्पर रहती है। और देखिए, इस किन्नरी की एक और विशेषता है, ये किन्नरी पुरुष और स्त्री दोनों रूपों में रहती है। ये मतलब कि अगर आप ये नहीं कह सकते कि ये पुरुष नहीं है, ये पुरुष भी है और ये स्त्री भी है, ये दोनों रूपों को धारण कर लेती है। इसलिए इसकी साधना पुरुष भी कर सकते हैं और स्त्री भी कर सकती हैं इसकी साधना, मित्र के रूप में या फिर प्रेमिका के रूप में आप इसकी साधना किसी भी प्रकार से कर सकते हो, और ना ही साधना करने से किसी प्रकार का कोई नुकसान होता है। ठीक है, अब मैं इसकी साधना आपको बता देता हूं कि इसकी साधना किस प्रकार से आपको करनी चाहिए। देखिए, इसकी साधना करने के लिए आपको केवल तीन चीजों की आवश्यकता होगी इसमें। एक तो किन्नरी यंत्र, ठीक है, एक माला और एक रक्षा माला। रक्षा माला जरूर होनी चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं कि जी हमें आप यंत्र और माला दे दीजिए, लेकिन रक्षा माला ना लेने के कारण वो साधना को फिर ऐसे ही शुरू करते हैं। लेकिन रक्षा माला जरूर होनी चाहिए, जिससे कि एक रक्षा चक्र आपके शरीर के ऊपर रहता है। भले ही कैसी भी साधना करो, सात्विक साधना भी करो, लेकिन फिर भी अपनी तर, अपनी तरफ से आप कोई भी ढील ना छोड़ें। तो इसलिए तीनों सामग्री आपके पास ये होनी चाहिए और ये मंत्र सिद्ध और प्राण प्रतिष्ठा युक्त होनी चाहिए। अगर आपको ऐसी सामग्री की आवश्यकता है तो फिर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर मैंने वीडियो में दिया हुआ है, आप वहां से व्हाट्सअप करके और ये सामग्री आप प्राप्त कर सकते हैं। और देखिए, बेझिझक होकर के ऑर्डर कर सकते हैं, सामग्री आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी ही मिलेगी। किसी तरह का इसमें आप संशय रखना ही मत, ठीक है। अगर आप कहें कि जी सामग्री हमें अभी चाहिए दीपावली से पहले, तो देखिए उसके लिए फिर आपको क्या करना होगा। अगर आप किसी भी सामग्री का अब मुझे ऑर्डर करते हैं तो आप ध्यान रखें, स्पीड पोस्ट से मैं आपको सामग्री भेजता हूं। ये जरूरी नहीं है कि आपको सामग्री मिल जाए दीपावली तक। कई बार होता है ऐसा कि सामग्री आपको मिल तो जाती है, चार से पाँच दिन के अंदर अंदर सामग्री मिल जाती है, लेकिन कई बार फंस जाती है सामग्री।
जब काफ़ी काफ़ी बड़े बड़े इनके थैले होते हैं, उनमें कहीं ना कहीं अटक करके कोने में डल गई तो छुटी रह गई, वहाँ पर दिक्कत आ जाती है। तो इसलिए अगर आपको जल्दी सामग्री चाहिए तो उसके लिए आपको मैं जो प्राइवेट कुरियर है ब्लू डार्ट, उससे मैं आपको भेज सकता हूं, लेकिन उसके लिए फिर आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा पेमेंट लगता है, क्योंकि उसका पाँच सौ रुपये का चार्ज है। क्योंकि बहुत से लोगों को मैं भेजता हूं, बहुत से ये बोलते हैं कि जी नहीं हमें तो आप ब्लू डार्ट से भेज दीजिए, तो उनको दो या तीन दिन में सामग्री मिल जाती है हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि भाई अगर दीपावली से पहले दो चार दिन पहले पाँच दिन पहले अगर आप मुझे ऑर्डर करते हैं तो फिर आप इस चीज़ का ध्यान जरूर रखें। आप अगर मान लिया आप इतने पैसे खर्च करते हैं तो पाँच सौ रुपये आप और भी खर्च करके उसको जल्दी आप ले लें। ठीक है, अब जब ये सामग्री आपको प्राप्त हो जाएगी तो आप इसकी साधना कभी भी कर सकते हैं, किसी भी शुक्रवार से कर सकते हैं, किसी भी पूर्णिमा से कर सकते हैं, किसी भी शुभ दिन में इसकी साधना आप शुरू कर सकते हैं। और होली, दीपावली आप इसकी साधना कर सकते हैं, जन्माष्टमी या फिर नवरात्रि, कभी भी आप इसकी साधना करें, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, या किसी भी शुक्रवार को, जो शुक्ल पक्ष का शुक्रवार होता है, उसको आप साधना कर सकते हैं। अब <clears throat> साधना किस वक्त करनी है, तो देखिए इसकी जो साधना है रात्रि को नौ बजे के बाद ही आपको साधना करनी है। ठीक है, और ऐसे स्थान का चुनाव आप करें जहां आप साधना करेंगे जो कि बिल्कुल एकदम शांत हो, एकांत हो। ऐसा नहीं है कि आप कहने लगे जी मैं तो कहीं मंदिर में बैठ के साधना कर लूं और वहां लोगों का आना जाना लग रहा हो, या फिर आप घर में ऐसी जगह करें कि भाई वहां पर आपके ही परिवार के लोग घूम रहे हों। अगर घर में करें तो एकांत कमरा होना चाहिए, गेट बंद करें उसका और रात्रि में साधना करें। जब सब लोग सो जाएं तब आप साधना करें। ठीक है, अब इस साधना में आप जैसे कि मान लिया आपको नौ बजे आपको साधना शुरू करनी है, तो स्नान आदि करके बिल्कुल एकदम तैयार हो जाएं, कपड़े वपड़े पहन के, कपड़े साफ स्वच्छ पहने, ठीक है, किसी भी रंग के धारण कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उत्तर दिशा या पूर्व दिशा की तरफ मुख करके आपको बैठना है। चौकी सामने लगा लें, उस पर कपड़ा बिछा लें, कपड़ा किसी भी रंग का बिछा लें, आसन किसी भी रंग का ले लें, काले कलर का ना हो और नीले कलर का ना हो, बस। ठीक है, अब आपको क्या करना होगा कि सामने अपने गुरुजी की तस्वीर रखें। भगवान शिव की तस्वीर होनी जरूरी है और माता की तस्वीर होना बहुत जरूरी है। अगर आप चाहते हैं किन्नरी की भी फोटो तो आप कहीं से भी स्केच फोटो बहुत सारी आपको मिल जाएंगी इंटरनेट पर, वहां से आप निकलवा लेना, ठीक है, वो फोटो आप रख सकते हो। दूसरा, एक प्लेट ले लें और प्लेट में आपको थोड़े से चावल बिछा करके नीचे उस पर किन्नरी यंत्र जो है उसको स्थापित कर दें, ठीक है। इसके अलावा गुलाब के पुष्प यानी सुगंधित पुष्प हों, जरूरी नहीं है कि गुलाब के हों, सुगंधित हों, चाहे चमेली हो, चंपा हो, कोई भी हो, लेकिन सुगंधित हों, ऐसे पुष्प लें। थोड़े चावल ले लें, अगरबत्ती धूप बत्ती ले लें, घी का दीपक इसमें लगेगा, ठीक है। अब वो घी देसी का कैसा भी घी हो, देसी होना चाहिए। और इसके साथ ही इत्र भी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उत्तर दिशा की तरफ मुख करके आप बैठ जाएं, दीपक जला लें। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने गुरु का पूजन करना है, ठीक है। आप गुरु आपके जो भी हैं उन्हीं का पूजन करें। भगवान शिव गुरु हैं तो उनका भी आप पूजन करें, या आपने डॉक्टर नारायण दत्त श्रीमाली जी गुरु माना है तो फिर आप उनका पूजन करें, या किसी और का को आपने गुरु माना है जिन्होंने भाई आपको गुरु दीक्षा दी है, गुरु मंत्र दे रखा है, तो फिर आप उन्हीं का पूजन करें, ठीक है। और गुरु जी को आपको टीका भी लगाना है, धूप दीप दिखाना है, पुष्प चढ़ाने, चावल चढ़ाने हैं, और गुरु जी से हाथ जोड़ करके प्रार्थना करें कि गुरुदेव मैं ये सुभगा किन्नरी की साधना करने जा रहा हूं और इस साधना में मुझे पूर्ण सफलता मिले, आप मुझे आशीर्वाद दीजिए, आज्ञा प्रदान कीजिए। और अपने गुरु मंत्र का एक माला का जाप आपको जरूर करना है और गुरु माला से ही आप कर लें, ठीक है। अब इसमें अगर आपने डॉक्टर नारायण दत्त श्रीमाली जी को गुरु माना है तो फिर आप ओम परम तत्वाय नारायणाय गुरुभ्यो नमः इस मंत्र का जाप करेंगे। अगर आपने भगवान शिव को गुरु माना है तो फिर आप ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करेंगे। और अगर आपने किसी और को गुरु माना है तो भाई उन्होंने जो गुरु मंत्र दिया है उसका आप जाप करेंगे, ठीक है। जब आपका गुरु मंत्र का जाप हो जाएगा तो उसके बाद आपको एक रक्षा विधान करना है। और रक्षा विधान करने के लिए, क्योंकि हर साधना में आपको ये रक्षा विधान करना ही चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि जी हम दूसरा भी कोई रक्षा मंत्र लगा सकते हैं, तो लगा सकते हैं दूसरा रक्षा मंत्र, जैसे कि भैरव का हो गया, माता का हो गया, लगा सकते हो अगर आपका सिद्ध है तो। लेकिन अगर ये भी लगाते हैं जो मैं आपको बता रहा हूं तो ये भी आपका काम करता ही करता है।
अब वो कैसे करना है, उल्टे हाथ में चावल ले लें और सीधे हाथ से सभी दिशाओं में चावल फेंकते हुए अपने चारों तरफ आपको जो मंत्र बोलना है, ओम असर्पंतु ये भूता ये भूता है भूमि संस्थिता, ये भूता है विघ्न कर्तास्ते नश्यन्तु शिवाज्ञा, अपक्रमाणांतु भूतानि पिशाच सर्वतो दिशम सर्वेषां विरोधेन पूजा कर्म समारंभे। तो आपको ये मंत्र बोलते हुए सभी दिशाओं में चावल फेंक दें, तो जहां तक आपके चावल चले जाएंगे वहां तक कोई भी नेगेटिव एनर्जी आपकी पूजा में विघ्न पैदा करने के लिए नहीं आ सकती है। केवल आ सकती है तो किन्नरी ही आ सकती है, ठीक है। इसके बाद अगर अगर आपने भगवान शिव को गुरु माना है तो फिर आपने उनका पूजन तो कर ही लिया है। अगर नहीं गुरु माना है, कोई और गुरु है, तो भगवान शिव का आपको पूजन करना जरूरी है, क्योंकि ये भगवान शिव की ही शरण में रहते हैं, उन्हीं के सेवक हैं, तो इसलिए शिव का पूजन बहुत जरूरी है। तो अब आपको उसी प्रकार से शिव का पूजन करना है और शिव मंत्र का आपको जाप करना है, एक माला का या, या पांच मिनट बैठ करके ऐसे ही जाप कर लो, ठीक है। और अगर भगवान शिव का पूजन किया है तो भाई माता का पूजन तो करना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि शिव के बिना शक्ति अधूरी और शक्ति के बिना शिव अधूरे, और माता की ये सेवा में रहती हैं, तो भाई माता का भी पूजन जरूरी है। तो आपको जो है माता का पूजन जरूर करना है। अब वो चाहे माता पार्वती का करो या अम्बे का करो, दुर्गे का करो, किसी का भी करो, जिसकी आप पूजा करते हैं आप उसका भी कर सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से माता को टीका लगाएंगे, चावल चढ़ाएंगे, पुष्प चढ़ाएंगे, धूप दीप दिखाएंगे, ठीक है। और माता से प्रार्थना करेंगे कि माँ मैं ये साधना करने जा रहा हूं, मुझे ऐसी शक्ति दियो कि जिससे कि मुझे ये साधना सिद्ध हो जाए और मेरे आप ऊपर आप कृपा रखें, ठीक है। भगवान शिव से और शक्ति से दोनों से आपको प्रार्थना करनी है। अब इसके बाद में फिर आपको एक संकल्प लेना है। अब संकल्प आपको जो लेना है वो हाथ में जल लेकर के, सीधे हाथ में जल लेना है और आपको अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपना गोत्र बोल करके कि मैं सुभगा किन्नरी की साधना करने जा रहा हूं और ये साधना मेरी पूर्ण रूप से प्रत्यक्ष होकर के, सुभगा किन्नरी प्रत्यक्ष होकर के मुझे आशीर्वाद प्रदान करे, इसके लिए मैं ये साधना कर रहा हूं। और उस जल को जमीन पर छोड़ दे।
जब आप संकल्प ले चुके हैं, ठीक है, तो आपको क्या करना है, जो किन्नरी का जो फोटो रखा है आप उसका भी पूजन करेंगे उसी तरीके से। यंत्र का भी आपको पूजन करना है। यंत्र के ऊपर कुमकुम से टीका लगाएंगे, पुष्प चढ़ाएंगे, चावल चढ़ाएंगे, धूप दीप दिखाएंगे। मतलब कि आपका भाव जो है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। भाव से पूजन करें। और जो किन्नरी फोटो रखा हुआ है उस पर भी आप टीका लगाएं, पुष्प चढ़ाएं, उसका भी आपको पूजन करना है। और किन्नरी से प्रार्थना करनी है कि मैं आपकी साधना कर रहा हूं, इसलिए आप मेरे ऊपर जल्दी प्रसन्न होकर के और मुझे आशीर्वाद प्रदान करें। ठीक है, संकल्प हो गया, पूजन भी हो गया। अब बचा क्या? रक्षामाला। रक्षामाला को गले में धारण कर लेना, जिससे कि आपकी रक्षा पूर्ण साधना में होती रहे, क्योंकि रक्षामाला विशेष मंत्रों से सिद्ध होती है, आपके शरीर की रक्षा होती रहेगी। तो इसलिए रक्षामाला को गले में धारण जरूर करना है आपको। और जब आपका मंत्र जाप हो जाए तो रक्षामाला उतार करके अपनी चौकी पर वहीं पर रख दें। और घी का दीपक जो है आपका वो जलता रहे। इत्र वगैरह जो है आप लेकर के आए हैं वो आप किन्नरी के फोटो के पास भी एक थोड़े से जो रुई का वो होता है, रुई होती है ना, उसमें इत्र में भिगो करके उसको रखें और ऐसे ही आप यंत्र के ऊपर रखें। और अपने कानों के पास भी रुई के, रुई में थोड़ा इत्र लगा करके और उसको कानों में लगा सकते हो। ठीक है। दूसरा, आप ऐसा कर सकते हैं कि जहां पर आप पूजन कर रहे हैं वहां कमरे में आप पुष्प बखेर दें। कमरा आपका साफ स्वच्छ होना चाहिए पूर्ण रूप से, ऐसा नहीं है कि गंदा कमरा हो। साफ स्वच्छ करें उसको सही तरीके से, उसमें कपड़े लगा करके या कैसे भी आप उसको सुंदरता का लुक दें। और अपने पूरे कमरे में पुष्प की पंखड़ियां बिखेर दें, जिससे कि आप अपने मन में भाव रखें कि किन्नरी आएगी तो फूलों पर चल करके आएगी। इस तरीके से एक मन का भाव होना चाहिए आपका अच्छा, क्योंकि कोई भी देवी देवता है, कोई भी शक्ति है, वो आपकी भाव की भूखी है, ना कि आपके जो है दूसरी चीजों की भूखी है वो। या फिर आप उसको इतने सामान चढ़ाएंगे, ये चढ़ाएंगे, वो चढ़ाएंगे, इन चीजों की भूखी नहीं है। ठीक है। इसके साथ साथ आप एक कार्य कर सकते हैं कि देखिए, किन्नरी एक शक्ति है और ये स्त्री है, पुरुष भी है स्त्री भी है, दोनों तरीके से है। लेकिन आप अगर आप पुरुष हैं और स्त्री रूप में उसकी साधना कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, आप उसके लिए श्रृंगार का सामान आप ला करके चढ़ा रख सकते हैं वहां पर, ठीक है। तो ये भी एक आपका भाव होता है। अब आपको जो किन्नरी माला है उससे मंत्र जाप आपको शुरू करना है और जो मंत्र आपको जपना है वो मैं आपको बता रहा हूं। मंत्र इस प्रकार से है, ओम क्लीम सुभगे किन्नरी स्वाहा। केवल ये छोटा सा मंत्र है और कम से कम, कम से कम तो 21 माला का जाप होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा 100 माला, 101 माला कर सकते हो या 51 माला। देखिए आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार करना, लेकिन 21 माला से तो कम करना मत, क्योंकि 21 माला का जाप ज्यादा नहीं आधा पौन घंटे में हो जाता है, छोटा मंत्र है। और अगर 101 माला करते हैं तो वो और भी ज्यादा अच्छा है, जल्दी चांसेस हैं साधना सिद्धि के, ठीक है। लेकिन मंत्र जाप में आप ऐसा भी ना सोचें कि भाई मंत्र जाप तो कर रहे हैं, उधर पैर दुखने लगे, कमर दुखने लगी और बाद में परेशान हो जाओ, ना साधना में मन लगे, क्योंकि मन तो कमर में और पैरों के दर्द में पड़ा हुआ है, साधना में कहाँ लगेगा वो। तो मन से साधना होगी नहीं, खाली मंत्र जाप होता रहेगा बस, तो उससे कोई फायदा भी नहीं होने वाला है। इसलिए मन एकाग्र होना चाहिए आपका। और देखिए मन की एकाग्रता धीरे धीरे एकाग्र होता है मन, एकदम से वो भी नहीं होता है। जब लगातार हम साधना करते रहते हैं तो हमारा मन एकाग्र होना शुरू हो जाता है, हमें पता नहीं होता कि हमारे आसपास क्या हो रहा है, वो एक बिंदु पर जाकर के टिक जाता है। तब आपको ना तो पैरों का दर्द पता होगा, ना कमर का दर्द मालूम पड़ेगा, आपको किसी भी दर्द का पता नहीं होगा और ना ही दर्द होगा उस वक्त। ये भी मैं आपको बता रहा हूं। जब आपका ध्यान लगना शुरू हो जाएगा तो दर्द भी गायब हो जाता है, फिर आप कितनी भी देर आराम से बैठ सकते हो। और जब ये स्टेज आ जाती है तभी साधना सिद्ध होती है, ठीक है। तो अब इसमें आपको मंत्र जाप आप करेंगे और मंत्र जाप पूर्ण करने के बाद आप अपने बिस्तर पर जाकर के सो सकते हैं। लेकिन इसमें आपको ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना है। मान लिया आप 21 दिन की साधना कर रहे हो तो मेरे विचार से 21 दिन में साधना सिद्ध हो जाएगी। किसी किसी को ज्यादा टाइम भी लग सकता है, महीना दो महीना भी लग सकता है। भाई ये कोई जरूरी नहीं है कि 21 दिन में साधना सिद्ध हो जाएगी, हो सकता है किसी को और भी ज्यादा टाइम लग सकता है। तो जब भी आपके सामने किन्नरी प्रकट हो और वो आकर के आपसे कहे, आपके बराबर में बैठी हो, सटासट करके बैठी हो, तो आप उसको क्या करेंगे? लेकिन जो आपने संकल्प लिया है ना, मान लिया 21 दिन का आपका संकल्प है और कितनी माला आप डेली करते हैं ये भी संकल्प है, तो आप उतनी ही माला को करने के बाद आपको उससे बातचीत करनी है। आप अपना साधना बीच में नहीं छोड़ेंगे, चाहे वो आपसे बात करती रहे, आप उसका कोई जवाब नहीं देंगे, आपको सिर्फ साधना करते रहना है। जब आपका मंत्र जाप पूरा हो जाए तब कुछ बातचीत करें, अगर वो बैठी रहे तब, ठीक है। और अगर ऐसा होता है तो फिर आप पुष्प ले लें और इत्र की जो शीशी है इत्र, वो उसको भेंट कर दें और इसमें आप भोग भी लगा सकते हैं, ठीक है। मान लिया कि जैसे दूध से बनी हुई कोई भी मिठाई है, ऐसी कुछ सामग्री आप भोग लगा सकते हैं और उस भोग को आप या तो स्वयं खा सकते हैं या फिर गैया को खिला सकते हैं, आप और किसी को नहीं देंगे उसको, ठीक है। और इस साधना में आपको जब तक साधना करेंगे तब तक आपको ब्रह्मचर्य व्रत का पालन रखना है। शुद्ध मन से आप साधना करेंगे, आपके अंदर किसी चीज के पाने की लालसा नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल एकदम सात्विक विचार के साथ में सात्विक भोजन रखें, दुर्गुणों से बचें, बस परोपकार की भावना रखें। ये चीज देख, साधु वाले जो नियम है वो तो आपको फॉलो करने पड़ेंगे, तभी वो आपके साथ आ पाएगी, नहीं तो नहीं आएगी, ठीक है। अब अगर मान लिया आपको साधना में कुछ अनुभव होते हैं तो फिर आप किसी दूसरे को अनुभव बिल्कुल नहीं बताएंगे। कौन सी साधना कर रहे हैं ये भी आप बिल्कुल नहीं बताएंगे। साधना सिद्ध हो जाती है तो ये भी नहीं बताएंगे, या साधना सिद्ध हो गई तब भी आप गोपनीय तरीके से कार्य करेंगे, वरना सिद्धि नष्ट हो जाती है। तो इसलिए इस चीज का ध्यान रखना। और अगर अनुभव आपको आते हैं तो आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। इसमें आपको कुछ अजीब तरह की आवाजें भी आ सकती हैं, कुछ आपको ऐसा लगेगा जैसे कमरे में सुगंधित फैल गई है, या फिर किसी ने आपको स्पर्श किया है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जब आप रात्रि में सो रहे हों तो आपको कुछ लड़कियां दिखाई दें, या ऐसा भी हो सकता है कि आपके साथ कोई लड़की संभोग करने की कोशिश करे। लेकिन ये जो संभोग वाली जो स्थिति है ये उनके साथ में होती है जो लोग सोचते हैं उस चीज को, और फिर उनकी, उनको, अ, स्वप्न दोष हो जाता है। यही कार्य स्त्रियों के साथ भी हो सकता है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये इस-, स्त्री रूप में भी होती है, ये पुरुष रूप में भी होती है। तो वहां ये स्त्रियों के लिए भी उसी समस्या को उत्पन्न कर सकती है। तो इसलिए आप इस चीज का ध्यान रखें। दूसरा, आप साधना को साधना के लेवल से लें, ना कि मजाक वाली स्थिति में। ना किसी को आप सोचें कि भाई मैं आ, किसी का बुरा कर दूं, ऐसा करूंगा वैसा करूंगा, ये सब चीज़ें नहीं आपको अपने मन में सोचनी है। और दूसरा कि अगर आपको अनुभव नहीं आते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी ही त्रुटि है किसी भी चीज़ में, आप कहीं ना कहीं गलती कर रहे हो या आपके अंदर तपोबल नहीं है या आप किसी भी प्रकार से आपको कुछ धोखा हो रहा है या अनुभव आ तो रहे हैं हल्के फुल्के जिनको आप समझ नहीं पा रहे हो, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है ना। तो इस चीज का आपको ध्यान जरूर रखना है। लेकिन आपको जो है ये साधना गोपनीय तरीके से करते जाना है, बस इस चीज का ध्यान रखें। और साधना सिद्ध हो जाए तो एक भी साधना अगर प्रत्यक्षीकरण में सिद्ध हो जाती है तो आप उच्च लेवल के साधक बन जाते हैं, ये आप ध्यान भी रखना, ठीक है। कोई छोटी मोटी शक्तियां नहीं होती हैं ये भी। इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। तो मेरे साथ बोलिए, बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय, बोलिए मेरे परमहंस गुरुदेव की जय।